बराबर दो परसेंट जो लोग है हमारे भारत के अंदर, ये अपना शासन करना चाहता अंठानवे परसेंट पे, ऐसा थोड़ी होगा। वो हाथ में जो धागा हम लोग बांधते हैं, ये पंडित जी का कहना है कि हम आपका बाप दादा से गुलामी कर करवाए हैं, लेकिन अब आपसे भी गुलामी करवाएंगे। शिक्षा मंत्री के जो जीप काट कर लेंगे उसको दस करोड़ हम उसको दस करोड़ रुपया देंगे। हमको तो लगता है उसको शिक्षा का ज्ञान नहीं है, वो शिक्षा का ऐसे ढोंगी बाबा बन के बैठा हुआ है। जो हिंदू मुस्लिम करके जो राज कर रहा है नरेंद्र भाई मोदी, जो हमारे देश का प्रधानमंत्री है, जो उसका नेतृत्व कर रहा है, तो वो उसके साथ के उसकी संगठन है, एकदम फॉरवर्ड जाति का पार्टी है वो, जो है ये फॉरवर्ड का जाति है, लेकिन वो बात करता है पिछड़ा का। हमको दिखाइए मोदी के राज में क्या पिछड़ा हुआ। मान लो अगर किसी को दस कदम आगे चलेगा तेजस्वी यादव, युवा है, और उससे जितना मान लो अभी जो भी पिछड़ा है, पिछड़ा के लालू चले जाए, हम लोग अगर पंद्रह साल बीस साल पीछे चल जाए तो हम लोग को मुंह में कौन बोल दिया, वही ना। छह महीना के अंदर मेरा ख्याल तीन लाख नौकरी बांट चुके हैं। और जो वादा किया तेजस्वी यादव की, जो हमारा सत्ता में रहते हुए दस लाख हम नौकरी पूरा करेंगे, अगर हम रह गए सही सलामत पच्चीस।
अभी हमारे साथ जुड़े हैं राष्ट्रीय जनता दल के बिहार प्रदेश उपाध्यक्ष, सुपौल जिला के जाने माने राष्ट्रीय जनता दल के नेता मोहम्मद जलील साहब जी। इनसे हम बात करेंगे, क्योंकि अभी बिहार में आप देख रहे हैं कि इसके पार्टी राष्ट्रीय जनता दल के पार्टी और बिहार शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर यादव जी के द्वारा जिस प्रकार से रामचरितमानस को लेकर बयान दिया गया है और उसको लेकर पूरे देश भर में आग पकड़ा हुआ है इस मामले को, तो उस पर इनसे हम जानेंगे, स्पष्टीकरण लेंगे कि आखिर जो ये बयान दिया गया है इसमें पूरी सच्चाई क्या है, आखिर इनकी क्या राय है। तो सर, सबसे पहले हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
क्या कहना चाहेंगे सर, शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर यादव जी के द्वारा रामचरितमानस पे जो बयान दिया गया है ये सही है या गलत है?
बिल्कुल सही है।
कैसे सही है सर?
राम जो हमारा शिक्षा मंत्री है चंद्रशेखर बाबू, वो प्रोफेसर है, पढ़ा लिखा आदमी है।
जी जी।
अरे कोई भी वो बयान दिया हुआ है तो बिल्कुल सोच समझ के दिया होगा, और रामायण से निकाल के उसको पढ़ के और सोच समझ के दिया होगा बयान।
जी जी।
यानी कि दलितों के लिए, पिछड़ों के लिए, महिलाओं के लिए। पहले आप इतिहास उठा के देखिए, पीछे चल जाइए सौ साल पीछे, ये लोग क्या अत्याचार किया पिछड़ों का ऊपर, ठीक है ना।
जी जी।
तो उस तरफ से अत्याचार के वो बांधे हुए। अरे उतना दूर हम लोग कहाँ जाते हैं, हम लोग जो हाथ में पंडित जी से धागा बनवाते हैं, सोचकर बनाते हैं। पंडित जी के धागा बनवाते के उसको निकाल कर आप पढ़ लीजिए। वो पंडित जी का कहना होता है ये बराबर दो परसेंट जो लोग हैं हमारे भारत के अंदर, ये अपना शासन करना चाहता अंठानवे परसेंट पे, ऐसा थोड़ी होगा। वो हाथ में जो धागा हम लोग बांधते हैं, ये पंडित जी का कहना है कि हम आपका बाप दादा से गुलामी कर करवाए हैं, लेकिन अब आपसे भी गुलामी करवाएंगे। क्या उस
मतलब ये पाखंडवाद और अंधविश्वासी जो लोग हैं और खास करके जो ब्राह्मण पद के जो लोग हैं, जिन्होंने कई दशक से बहुजनों पे, हिंदू हो मुसलमान हो या बैकवर्ड हो, उन लोगों पे जोर जुल्म और अत्याचार किए हैं, तो उन्हीं चीज़ पे ये प्रहार किए हैं।
क्या है?
और ऐसा कहना भी है कि रामचरितमानस में जो लिखी वाक्य है, ढोल गवार पशु शूद्र नारी ये सब ताड़न के अधिकारी, उसको उन्होंने गलत ठहराया है। और जिन जिन जिनका कहना होता है कि ढोल गवार पशु शूद्र नारी का मतलब होता है चाहे पशु हो या शूद्र हो या नारी हो, तीनों को अपमानित करने जैसे वो वाक्य है।
मानी अपमानित करने के लिए वो ग्रंथ में लिखा गया है, उसको उसने उजागर किया है। तो उजागर करने के ढोंगी बाबा जो है, जो कह रहे थे कि शिक्षा मंत्री के जो जीप काट कर लेंगे उसको दस करोड़ हम उसको दस करोड़ रुपया देंगे, हमको तो लगता है उसको शिक्षा का ज्ञान नहीं है। वो शिक्षा का ऐसे ढोंगी बाबा बन के बैठा हुआ है। अगर जिसको शिक्षा का ज्ञान है वो इस पर आवाज़ नहीं उठाएगा। खुद के वो रामायण खोल के उसको पढ़ना चाहिए, उसको पढ़ बुझ सोच समझ के उसको बयान देना चाहिए।
वो अयोध्या से बाबा ने दस करोड़ का जो इनाम रखा है, आखिर वो दस करोड़ उसके पास से कहाँ आया?
तो वो कहाँ आएगा? वही जो हमारा अभी जो हिंदू मुस्लिम करके जो राज कर रहा है नरेंद्र भाई मोदी, जो हमारे देश का प्रधानमंत्री है, जो उसका नेतृत्व कर रहा है, तो वो उसके साथ का उसकी संगठन है, वो ऐसा ऐसे बयान दिलाता है उससे, ताकि जो पिछड़ा को उसको नरेंद्र मोदी को है जो ना, मुंह में कुछ है पेट में कुछ है, बात करता है पिछड़े का, लेकिन काम करता है वो दो परसेंट जो है राजपूत बाभन उसके तरफ वो चल रहा है, उसके डायरेक्शन पे चलता है।
मतलब आपका कहना है कि भाजपा जो है ये ब्राह्मण भूमिहार फॉरवर्ड जाति की पार्टी है।
एकदम फॉरवर्ड जाति का पार्टी है वो जो है, ये फॉरवर्ड का जाति है, लेकिन वो बात करता है पिछड़ा का। हमको दिखाइए मोदी के राज में क्या पिछड़ा हुआ। मान लो अगर किसी को पाँच किलो अनाज देता है, कहता हम फ्री देंगे, पाँच किलो या दस किलो अनाज देता है, उसका कितना होता है? दो सौ रुपया। दो सौ रुपया वो देकर और अगर उसको एक महीना लोभाता है तो बताइए एक आदमी का कीमत से भी दो सौ रुपया है। दो सौ
सर आपके आपके हिसाब से भी देश में किस तरह की राजनीति हो रही है? क्या ऐसा नहीं लग रहा है कि धार्मिक राजनीति हो रही है?
एकदम धार्मिक राजनीति हो रहा है। जिस दिन से ये भाजपा आया है तो आतंक फैला के रखा है, एकदम धार्मिक राजनीति करता, भाई से भाई को लड़ा रहा है, हिंदू को मुस्लिम से लड़ा रहा है, मुस्लिम को हिंदू से लड़ा रहा है, इसी का राजनीति कर रहा है। आप दिखाइए,
अभी च, अभी चंद्रशेखर यादव जी के बयान से पूरे देश में जो आगजनी मचा हुआ है। कहीं पे देख रहे हैं कि राष्ट्रीय जनता दल या बहुजन समाज पार्टी के द्वारा भाजपा के पुतला को मतलब फूका जा रहा है, तो कहीं भाजपा के द्वारा चंद्रशेखर यादव के पुतला का दहन किया जा रहा है। तो इस तरह की जो अभी माहौल बना हुआ है देश भर में, तो आखिर इसको कैसे सही गति दिया जाए?
भाजपा के पास कोई मुद्दा नहीं है तो वो तो यही ना खोज खोज के निकालेगा कि हमारे पास मुद्दा नहीं, आगे हमको चुनाव में जाना है, तो यही सब करके वो चुनाव में जाएगा। और उसके पास तो कोई मुद्दा है नहीं, कोई काम तो किया नहीं है कि हमको अगर ऐसा काम कर दें, काम का नाम पर हम वोट मांग ले, ऐसा तो कुछ किया नहीं है। तो ऐसे हिंदू मुस्लिम करके जीभ काट लेंगे, ये कर लेंगे, यानी कि सही मुद्दे से लोगों को भटका कर इधर निगाह ले जा रहा है।
सर, आपने जो जिस तरह से कहा कि भारतीय जनता पार्टी जो है फॉरवर्ड की जाति की पार्टी है, तो बिहार में अभी खास करके चाहे वो दलित हो या पिछड़ा हो, अल्पसंख्यक हो, तो अन्य जाति की पार्टी मतलब राष्ट्रीय जनता दल ही है।
दम है, एकदम राष्ट्रीय जनता दल है,
लेकिन लालू यादव जी के नक्शे कदम पे क्या लग रहा है कि तेजस्वी यादव जी चल रहे हैं?
उससे दस कदम आगे चलेगा तेजस्वी यादव, युवा है। और उससे जितना मान लो अभी जो भी पिछड़ा है, पिछड़ा के लालू चले जाए, हम लोग अगर पंद्रह साल बीस साल पीछे चल जाए तो हम लोग को मुंह में कौन बोल दिया? वही ने दिया है। पिछला दलित महादलित को लालू जी ने दिया है, और लालू जी के नक्शा कदम पर चलते हुए उससे दस पॉइंट आगे करेगा तेजस्वी, कम नहीं करेगा पिछड़े के लिए।
भारतीय जनता पार्टी के द्वारा ऐसा भी आरोप लग रहा है कि चंद्रशेखर यादव जी ने जो बयान दिए हैं ramcharitmanas को लेकर के, तो वो उन लोगों का आरोप है कि वो जल्द उसको वापस ले। क्या कहना है?
नहीं, ऐसा तो कोई बात नहीं, हम लोग कभी आपस नहीं लेंगे, हम लोग कभी आपस नहीं लेंगे। जो बात हम लोग बोले हैं, हम तो इतना कहेंगे हम शिक्षा मंत्री को कि आपके साथ पूरा बिहार खड़ा है और हम लोग खड़े हैं, कभी हम इस पर माफ़ी नहीं मांगेंगे। जो बात सही है सही है, थोड़े देर के लिए लोग को कड़वा लगेगा, पिछड़ा को, अति पिछड़ा को, दलित को, महादलित को थोड़े देर के लिए कड़वा लगेगा, लेकिन वो ठंडा दिमाग से सोचे तो उसके हक के लिए बात किया गया है।
अभी आपको पूरा बिहार सुन रहा है सर, हम आपसे जानना चाहेंगे कि सुपौल लोकसभा के आप बड़े चेहरे हैं और राष्ट्रीय जनता दल में कई वर्षों से आप कार्यरत हैं और कई बार आप यहाँ पे विभिन्न विधानसभा में हो चाहे आप प्रखंड में हो, चुनाव भी आप लड़े हैं और जनताओं को काफ़ी आपको समर्थन मिलता रहता है। तो हम ये जानना चाहेंगे कभी बिहार में अगर देखा जाए तो शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार या अन्य जैसी समस्याएं से जो बिहार हमारी झुल झुलस रही है, तो उन तमाम चीज़ों पे कार्य न करके अभी भारतीय जनता पार्टी के द्वारा जिस तरह से राजनीति हवा दिया जा रहा है, तो आखिर बिहार कैसे आगे बढ़े, बिहार कैसे एक विकसित राज्य बने, तो इस दिशा में आपकी पार्टी कैसे कार्य कर रही है?
हमारा पार्टी को तो अभी छः महीना हुआ सत्ता में आए हुए, सत्रह साल से तो वही लोग ने सत्ता संभाल के रखा है, बीजेपी वाले ना। ये सवाल तो आपको उससे पूछना चाहिए कि वो सत्रह साल में क्या किया।
लेकिन सत्ता में तो अभी आप लोग भी है ना।
हाँ, तो सत्ता में हम हैं तो देख लीजिए, आप सत्ता में हैं तो हम लोग नौकरी जो है हर आदमी को दे रहे हैं, छः महीना के अंदर मेरा ख्याल तीन लाख नौकरी बांट चुके हैं। और जो वादा किया तेजस्वी यादव की, जो हमारा सत्ता में रहते हुए दस लाख हम नौकरी पूरा करेंगे, अगर हम रह गए सही सलामत पच्चीस तक सत्ता में, तो इंशाअल्लाह उसको भी पूरा करेंगे हम लोग।
एक बड़ी सवाल है सर आपसे कि अभी बिहार में जिस तरह से गठबंधन की सरकार है और आप हाल ही में देखे होंगे कि नीतीश कुमार ने भी इस बात को लेकर के बयान दिए हैं कि रामचरितमानस पे जो बयान दिए हैं चंद्रशेखर यादव जी शिक्षा मंत्री जी, वो उसको गलत ठहराए हैं।
नहीं, हम तो खैर ये बयान नहीं अभी सुने हैं कि मुख्यमंत्री जी गलत ठहराए हैं। अगर गलत ठहराए हैं तो हम लोग आपस में बैठ के उसको भाईचारा करके, क्योंकि हमारे अभी हम लोग गठबंधन में हैं, नीतीश हमारे गठबंधन का मुखिया है, तो अरे घर का मुखिया अगर जो बात बोलेगा तो तो हम लोग को मान होगा, हम लोग जरूर मान करेंगे,
तो बिहार भर में आप लोग राष्ट्रीय जनता दल के जितने भी पार्टी कार्यकर्ता हैं ये लोग चंद्रशेखर यादव जी को सपोर्ट कर रहे हैं उसके बयान को लेकर।
एकदम कर रहे हैं।
अंत में हमारे चैनल के माध्यम से क्या कुछ कहना चाहेंगे बिहार वासियों को खास करके, और खास करके बिहार सरकार के जो आपके जो शिक्षा मंत्री हैं उनका जो बयान सामने आया है उसको लेकर के क्या कुछ कहना चाहेंगे?
हम बिहार के जनता को यही कहना चाहेंगे कि आप भाजपा के चक्कर में नहीं आइए। भाजपा जो है एक अफवाह पार्टी है और वो कम काम कम करता है, अफवाह ज़्यादा फैलाता है। इस करके आप उसके अफवाह में नहीं आइए, आप अपना ठंडा दिमाग से सोचिए। खास करके दलित महादलित पिछड़ा को हम बार बार आपको कह रहे हैं कि ठंडा दिमाग से सोचिए और जो बयान चंद्रशेखर जी दिया है उस पर आप विचार कीजिए, वो हंड्रेड परसेंट आपको सही निकलेगा, कहीं से आपको गलत उसमें कहीं से गलत नहीं है।
एक और सवाल सर, क्या लग रहा है कि दो हज़ार चौबीस पच्चीस में बिहार में जो है महागठबंधन की सरकार बनेगी?
जरूर बनेगी इस बार, एकदम बिहार सरकार पच्चीस में भी बनेगा। और इस बार जो लोकसभा चौबीस में हो रहा है, चालीस में से चालीस सीट पर हम लोग जीतने जा रहे हैं।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी तो बिहार में चिराग पासवान को आगे करके यहाँ पे राजनीति कर रहा है और चिराग पासवान भी देख रहे हैं कि पूरा दमखम से बिहार में लगे हुए हैं, चौबीस में भारी पड़ सकता है।
है तो इसीलिए न हम कहें कि पिछड़ा का सोच कमजोर है। पिछड़ा चाहे राजनीति में जितना मर्जी कर ले, आगे कर ले, वही चिराग पासवान को डैमेज करने वाले कौन है? यही भाजपा वाले ना है। आज उसका जो एम पी था, पांच गो एम पी कहाँ बैठा हुआ है? वही भाजपा का गोद में बैठा, वही इसको डैमेज किया और उसी के बाद पर फिर चिराग चल रहा। आने वाले समय में चिराग का जो बचा हुआ छवि है उसको भी वो खत्म कर लेगा यही चौबीस पच्चीस के अंदर। अगर भाजपा का डायरेक्शन पर चिराग पासवान चला तो उसका जो बचा हुआ छवि है उसको भी डैमेज करके बैठ जाएगा बिहार का अंदर। जैसे मुकेश सहनी को आप देख लीजिए, क्या किया उसके साथ भाजपा ने, वही हाल आप ये चिराग पासवान का होने वाला है।
जी सर, क्या क्या आपको लग रहा है कि दो हज़ार चौबीस पच्चीस में जितने भी घटक दल के हैं, चाहे वो चिराग पासवान हो, मुकेश सहनी हो, जीतन राम मांझी हो, उपेंद्र कुशवाहा हो, पप्पू यादव हो, अगर ये लोग एक मंच पर आकर अगर भाजपा के विरुद्ध अगर चुनाव लड़े तो क्या परिणाम होगा बिहार में?
तब तो कहीं से हमारे जब अगर ये सब एक मंच पर आ जाए, हम चिराग पासवान के बारे में आपको कहना चाह रहे हैं कि अगर हमारा उसको महागठबंधन का नेतृत्व अगर उसको पसंद नहीं है तो वो अकेले अपने आप में खड़ा हुए, बात
भाजपा को भगाने का एजेंडा क्या है आप लोगों के पास बिहार में?
भाजपा को भगाने के ये जो आप छोटे छोटे दल है इकट्ठा होकर सब अगर हम लोग चुनाव लड़े तो भाजपा भाग सकता है, एकदम भागेगा।
आपका परिचय सर।
मेरा नाम मोहम्मद जलील हुआ, छातापुर विधानसभा है, प्रदेश उपाध्यक्ष हैं हम।
तो अभी आप सुन रहे थे राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश उपाध्यक्ष मोहम्मद जलील साहब को, उन्होंने कितने बेवा बेबाकी अंदाजों में अपनी बातों को रखा। इनका कहना है कि बिहार में बात होनी चाहिए शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार की, न कि धार्मिक बातों को लेकर के ये लोग उग्र हो, हो रहे हैं। ऐसी कोई बात नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इन लोगों का कहना है कि बिहार में अगर देखा जाए तो दलित हो, महादलित हो या पिछड़ा हो, अल्पसंख्यक हो, हर जातियों को एक साथ लेकर और एक सूत्र पिरोने का कार्य सिर्फ और सिर्फ महागठबंधन ही करती है। और राष्ट्रीय जनता दल ने जिस प्रकार से लालू यादवों ने दलितों को मुँह में आवाज़ दी है, उस तरह का आ, अभी दलित वर्गों को या अन्य जाति के जितने पिछड़े अल्पसंख्यक लोग हैं उनको एक मंच पर आना चाहिए। और भारतीय जनता पार्टी की उन्होंने सीधे आरोप लगाते हुए कर रहे हैं कि ये लोग धार्मिक राजनीति कर रहे हैं और लोगों को भटकाने का काम कर रहे हैं। रामचरितमानस में लिखे गए जिस बातों पे चंद्रशेखर यादव जी शिक्षा मंत्री ने जो आरोप दिए हैं वो तथाकथित सही है, उन्होंने कुछ भी गलत नहीं किया है। और हम तमाम राष्ट्रीय जनता दल के लोग उनके साथ शक्ति के साथ खड़े हैं और उनके साथ खड़े रहेंगे। और इन्होंने दो हज़ार चौबीस चौबीस और पच्चीस में चुनाव को लेकर भी एक बड़ी भविष्यवाणी की है कि चौबीस पच्चीस में निश्चित तौर पे महागठबंधन की ही सरकार बनेगी और बनना तय है। और भारतीय जनता पार्टी को लेकर के इन्होंने क्या कुछ कहा तो अभी सुन रहे थे आप जलील साहब को। और हम जल्द मिलते हैं अगले एपिसोड के साथ, तब तक आप बने रहिए। धन्यवाद।